नुश्कार आप देख रहें इंसाइड और लाइव और मैं हूँ आपके साथ पूजा नीट यूजी 2024 परिक्षा में गरबड़ी को लेकर पूरे देश में मचे हंगामे के बीच बिहार सरकार ने पेपर लीक और परिक्षा में गरबड़ी रोकने के लिए सक्त कानून बनाने का निर्ने लिया है मुख्यमंदरी निटीश कुमार ने सोमवार को इस संबंध में अपने मंत्रियों और अधिकारियों के साथ बैठक की और निर्देश दिये कि नियूक्ती परिक्षा में किसी भी प्रकार की गरबड़ी बरदाश्त नहीं की जाएगी सीम निटीश कुमार ने अधिकारियों को सपस्च निर्देश दिया है कि राज्जी में होने वाली सभी नियूक्ती परिक्षाओं में पूरी पार दर्शिता सुनिश्चित की जाएगी उन्होंने कहा कि पेपर लीक और अन्य गरबड़ियों को रोकने के लिए एक सक्त कानून बनाया जाना चाहिए जुससे की ऐसी घटनाओं की पुन्रा वृत्ती ना हो सके मुख्यमंद्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि वे कानून विदो से सला लेकर सक्त कानून का मसौधा तयार करे और इसे विधान सभा की अगले सत्र में पेश करे उन्होंने ये भी कहा कि विधान मंडल से पारित करा कर इस कानून को तत्काल लागू किया जाएगा दरसल नीट यूजी 2024 परीक्षा के परिनाम आने के बाद बड़े पैमाने पर गर्बरी के आरोप लगे पहली बार All India First Rank पर 67 छात्रों के चयन और 16 छात्रों के रोल नंबर एक दूसरे के आसपास होने के कारण बिवाद उत्पन्न हुआ है हर्याना, UP, गुजरात, राजस्थान, दिल्ली और करनाटक के टॉपर्स के मामले में गर्बरी के आरोप लगाए गए हैं बिहार और गुजरात से पेपर लीग की खबरे भी सामने आई है दरसल NDA ने 13 जून को ये घोशना की थी कि ग्रेस मार्क्स पाने वाले छात्रों की परीक्षा दोबारा आयोजित की जाएगी हालक इससे छात्रों का गुस्सा शांत नहीं हुआ है बिहार और गुजरात से पेपर लीग की खबरों के बाद NDA की विश्वसनियता पर सवाल उठने लगे है जुसके चलते छात्र CBI जाच की मांग कर रहे है आपको बता दे कि सुप्रीम कोट ने मामले की CBI जाच की आचिका पर 8 जुलाई को सुनवाई करने का फैसला किया है केंद्र सरकार ने भी माना है कि नीट परीक्षा में गरबरी हुई है और केंद्रिय श्रिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधार ने दोशियों पर बड़ी कारवाई की भी बात कही है आपको बता दे कि मुख्य मंत्रे नितीश कुमार का ये कदम नीट यूजी 2024 परीक्षा में गरबरी और पेपर लीग जैसी घटनाओ को रोकने के लिए एक महत्वपूर्ण पहल साबित हो सकता है बहार सरकार की ये सकती परीक्षा प्रणाली में पारदर्शिता और निश्पक्षिता सुनिश्चित करने की दिशा में एक बड़ा कदम है अब देखना ये है कि विधान सभा में सकत कानून को कब तक पारित किया जाता है और इसे लागू करने के बाद परीक्षा प्रक्रियाओं में कितना सुधार होता है ऐसी तमाम खबरों और जानकारियों के लिए देखते रहें इंसाइडर लाइव